गुड आफ्टरनून बच्चों, आज आप लोगों का ये सेशन जो है अभी आपका मैं प्रीमियर हो जाएगा 145 पर। थोड़ा सा मुझे काम था, लेकिन मैं आप लोगों को किसी भी तरह से कोई गैप नहीं देना चाहता जिससे कि आपकी कंटिन्यूटी छूटे। तो आप लोग इसको बिल्कुल भी इस तरीके से मत देखिए कि सर के कमेंट नहीं आ रहे हैं या मतलब आप नहीं पढ़ रहा हूँ। आप लोग उसी तरीके से देखिए, मैं एक एक क्वेश्चन पे आपको पॉज दूँगा, समझिए क्या फिल करते, तब अपने आंसर आप मैच करिएगा। जैसे आप लोग पढ़ते हो उसी तरीके से पढ़िए, ठीक है बच्चों। पहले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। इससे पहले का मैं करा, ये क्वेश्चन हम लोगों ने कल करा था, टुक आउट करके इसमें जो बताया था। अगर आप रेगुलरली भी देखते रहोगे ना बच्चों इन वॉकेब को, तो आपको फ्रेजल वर्ब अपने आप ऐसी याद हो जाते हैं। फ्रेजल वर्ब उसी तरीके से याद, जब क्वेश्चन में आ जाए तभी याद कर लो। तो क्वेश्चन नंबर 142 की अगर मैं बच्चों बात करता हूं, फिलिंग द ब्लैंक्स है ना, in the last few days dash to help him, in the last few days dash to help him, 142 में क्या आंसर जाना चाहिए आपको? देखो, अगर मैं बच्चों आप लोगों से बात करता हूं, पहली चीज तो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क आखिरी में लगा हुआ है, तो ये आंसर इसमें से आप लोगों का आंसर कौन-कौन से नहीं हो सकते बच्चों आप लोगों के। अगर आप लोग अपने क्वेश्चन को अच्छी तरीके से माइन्यूटली देखते हो तो ये आप बिल्कुल टिक नहीं करोगे और एक ये टिक नहीं करोगे। In the last few days, अभी इससे पहले हम लोगों ने एरर में भी आज मॉर्निंग में आया था, तो has anything been done to help him, is anything done, कुछ करा गया तो लास्ट फ्यू डेज के साथ इज एनीथिंग का कोई कॉन्सेप्ट नहीं बन रहा है। Has anything been done to help him, तो करेक्ट आंसर इज 4। बाकी ए और थर्ड क्यों नहीं हो सकते, क्योंकि वो इंटेरोगेटिव नहीं बना रहे हैं। इंटेरोगेटिव जो बना रहा है एक तो वो सेकंड बना रहा है, 4 बना रहा है। इन दोनों में भी अगर आपको क्वेश्चन का स्ट्रक्चर अगर आपको रह-, रहेगा तो ये स्ट्रक्चर रहता है। क्लियर है? Next, while picking a rose she dash her hand on a throne. 483 का क्या आंसर जाना चाहिए? While picking a rose she dash her hand on a throne.
देखिए, while picking a rose she, अब रोज को पिक करते समय, तोड़ते समय शी डैमेज्ड हो गया, कोई सेंस नहीं बनना। कट हाथ हो गया, स्टंक डंक मार दिया, नहीं, हर हैंड ऑन अ थ्रोन, कांटे से क्या हो जाती है, स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो सर स्क्रैच्ड क्यों? क्योंकि वाइल से पता चल रहा है कि ये सेंटेंस जो बनेगा वो पास्ट का बनेगा, वाइल प्रेजेंट में नहीं बनाता है। तो इसके दौरान while picking a rose she scratched her hand on a thorn, कांटे से उसके हाथ में स्क्रैचेस आ चुके हैं। The child did not approve dash the father's plan. 144 का क्या जाना चाहिए बच्चों आंसर? अप्रूव के साथ कौन सी प्रेपोजिशन आती है? टेक योर टाइम। तो the child did not approve dash the father's plan. आप एक देखो, दो चीज पर अगर आप बच्चों को अगर एक चीज को नोटिस बार बार कर रहे हो तो आप लोगों के चाहे एरर कर रहे हो, इंप्रूवमेंट कर रहे हो, फिलिंग द ब्लैंक्स कर रहे हो, एक तो आपको सबसे ज्यादा दिक्कत जो कर रहा है वो प्रेपोजिशन, दूसरा टेंस, और तीसरा आपका एक पार्ट है आपका फ्रेजल वर्ब। तो अगर आप इन्हीं चीजों से तो बच्चों हम लोग कंक्लूजन निकालते हैं कि हमें कौन सा टॉपिक सबसे ज्यादा पढ़ना चाहिए और कौन से टॉपिक को थोड़ा सा हमें कम ध्यान देना चाहिए। देख लो नाउन की एरर बहुत कम आती है, प्रेपोजिशन, टेंस और फ्रेजल वर्ब आप करते हो। देख लो फिर फ्रेजल वर्ब है, फिर एक तरीके से टेंस ही है, ये भी जिसने टेंस पढ़ा ये क्वेश्चन टैग कर लेगा। तो अप्रूव के साथ ऑफ आता है। तो the child did not approve of the father's plan, मतलब वो अपने जो बच्चा था अपने फादर्स के प्लान से बिल्कुल भी अप्रूव या सहमत नहीं था। क्लियर है? None of the food was wasted, question tag बताना है बच्चों, 145 का क्वेश्चन टैग बताना है। None of the food was wasted. पहली चीज आप लोग इसको देखिए क्या लिखा हुआ है बच्चों, नन, यानी कि आंसर वाजंट नहीं हो सकता, वरंट नहीं हो सकता। अब ये दो हो सकते हैं। अब इट लगा हुआ है तो इट के साथ तो कभी वर आता नहीं है, तो जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, वॉज इट। क्वेश्चन टैग जो है आप लोगों का second is the correct answer. तो none of the food, none की वजह से दो निगेटिव, निगेटिव का क्वेश्चन टैग हमेशा उल्टा बनता है, ये आपको पता है। तो none of the food was wasted, तो वॉज इट, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 146 है, we warned her dash the danger.
तो मैं पहले तो देना चाहिए कोई आएगा नहीं चाहिए। क्योंकि अगर उसको वो नहीं होगा तो फिर उसको हटा बोल देंगे हटा देंगे।
कोई और कराएगा।
मैंने तो वही कराना मतलब किस चीज़ की?
सब वही करता है हाँ। I T V T का काम वाम वही देखता है तो तुमको ही सब देखना पड़ेगा।
IT वाई टी का नहीं हमको आइडिया बताओ
वॉर्न के साथ बच्चों
और एडवर्टाइजिंग के लिए
अगेंस्ट आता है। वॉर्न के साथ अगेंस्ट वर्ड का याद, क्योंकि चेतावनी किसी चीज के खिलाफ दी जाती है ना, तो we warned her against the danger.
वो तो पहले से ही उसने कहा था फ़ोटो देखा।
मैंने तो आपको बताया था।
किसने किया कहा था फ़ोटो
किसी ने भी नहीं किया। क्योंकि सर डेली डेली एक ही शॉट देते हैं। परसों पैंतीस से मैं भाई मैं बोल दो थोड़ा इशू आ रहा है बस और कुछ। भाई वो ही कह रहा है।
उनसे लोगों को हटा दो।
हम्म,
उनसे भी तुमको
आप उनको समझा दो जो करना है। क्या आपके ऑफिस में इशू आ रहा है।
देखिए लाफ एट, लाफ एट किसी के ऊपर हंसना, किसी के ऊपर हंसना, किसी के हँसी उड़ाना। लाफ
एक बार सर वॉर्न कर देना।
ओवर इशू और लाफ अबाउट का मतलब होता है, लाफ अबाउट का मतलब होता है किसी अफेयर पे, मतलब किसी के दांत फाड़ना, किसी के ज्यादा मुद्दों पर ज्यादा, तो
पसंद।
फ़ोटो कैसी
about. The chairman as well as, ये याद रखना बच्चों, लाफ के साथ तीनों आते हैं, लाफ एट भी होता है, लाफ ओवर भी होता है, लाफ अबाउट भी होता है। तो मैंने आपको बता दिया ओवर होता है इशू के ऊपर, कोई इशू नहीं है, लेकिन अफेयर है, तो we will, we all laughed about the affair. The chairman as well as the members. फिर से देखो वही एरर वाला कॉन्सेप्ट आ गया, जिस बच्चे का ग्रामर सेक्शन स्ट्रांग है वो इसका इजीली कर लेगा। अगर ए स्क्वायर मतलब as well as and not, B square besides but, E square excluding except, I L like unlike, then का स्क्वायर विद का cube, with together with along with.
कर देना।
तो जितने भी ये वर्ड्स हैं, जब भी इनमें से दो, इन दो नाउन के बीच में अगर ये वाले शब्द आते हैं तो किसको देखकर वर्ब लगती है? पहले वाले वर्ड को, चेयरमैन को देखकर वर्ब। चेयरमैन कितने हैं? एक, तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। आगे क्या लिखा है? टू, हैज टू ब्लेम या is to blame for this, तो क्या लगाना चाहिए इसमें? अब दोनों सिंगुलर हैं, 148 में
एक बार
मजबूरी तो है नहीं, तो is to क्या हो जाएगा? इज टू ब्लेम करना पड़ेगा for this misfortune. The chairman as well as the member is to blame.
क्योंकि टाइम इतना नहीं है।
समझ में आए तीनों? Warn against, laugh about, chairman grammar का कॉन्सेप्ट है, ये तो आपको पता होना चाहिए। The streets are lighted dash electricity, again preposition आ गई, देख रहे हो फिर से प्रेपोजिशन है। 149
सिस्टम ही ऑन करना खाली और कुछ नहीं। लाइट वाइट कहीं भी हो, छोटे वाले
लाइटेड, लाइटेड डैश इलेक्ट्रिसिटी, किसी के द्वारा हो रही है ना, तो जब किसी चीज के द्वारा की हम लोग बात करते हैं तो बला लगाते हैं बाय। तो the streets are lighted by electricity, तो जो सड़कें हैं वो इलेक्ट्रिसिटी लाइट के द्वारा जगमगा रही हैं। Homeopathic treatment they say cut dash the need for operation and risk from surgery. 150 Homeopathic treatment, ऐसा लोग कहते हैं कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट होता है कट कर देता है किसकी, ऑपरेशन की या सर्जरी की मतलब जरूरत को कम कर देता है। तो कट के साथ ऐसा क्या वर्ड लगाऊँ कि इसका मीनिंग मतलब कम के सेंस में आ जाए। कट डाउन, क्या लगा देंगे बच्चों इसमें? कट डाउन। कट डाउन मतलब कमी कर देता है किसकी, किसकी जरूरत को, ऑपरेशन या सर्जरी की जरूरत को कम कर देता है। Next, my friends fail to see why I should ride the dash just because I have won a prize. Idiom से हॉर्स को जिस बच्चे ने ईडियम्स वाला सेक्शन अच्छी तरीके से पढ़ा है वो इसको तुरंत कर लेगा। My friends fail to see, my friends fail to see why I should ride the dash horse just because I have won a prize. कौन सा ईडियम्स है? अगर कुछ याद है आपको, ईडियम्स पढ़े हुए हैं तो, तो एक मिनट में आ जाएगा। Ride the high horse, behave as you are better than others, ऐसा बिहेव करना जैसे तुम दूसरों से बहुत बढ़िया हो, उसको बोलते हैं हम लोग ये राइड द हाई हॉर्स। तो राइड द हाई हॉर्स का मतलब जो ईडियम्स होता है वो ये होता है ऐसा बिहेव करना लोगों के साथ जैसे कि तुमको ये लगने लगे तुम बेटर हो बाकी लोगों से। तो क्वेश्चन बच्चों आप लोगों को देखते जा रहे हो, बिल्कुल क्लियर होते जा रहे हैं। तो अप्रूव के साथ ऑफ लगाते हैं, नन की वजह से पॉजिटिव बना, warn against, laugh about, chairman वाला ग्रामर का कॉन्सेप्ट है, लाइटेड बाय होता है, कट डाउन फ्रेजल वर्ब है, राइड द हाई हॉर्सेस।
ये भी एक मतलब फिक्स्ड कॉलोकेशन है। By dash united struggle we may achieve success. 152 United, अगर मैं यूनाइटेड वर्ड, यूनाइटेड स्टेट्स नहीं है तो आप दा लगा दो इसमें, यू, यू लगा हुआ है या तो बाय अ यूनाइटेड स्ट्रगल। अगर हम लोग एक साथ स्ट्रगल करते हैं, संघर्ष करते हैं, तो we may achieve success. Question number 153, question number 153, question number 153 क्या जाना चाहिए बच्चों इसमें? She feared that she dash, डर लग रहा है, डर यानी कि गिरी नहीं है, अभी गिरी नहीं है, उसको डर है, तो डर है तो इसका मतलब मैं आगे आपको कुछ ना अपनी कोई संभावना नहीं बताऊँगा बच्चों, अपनी मैं पॉसिबिलिटी बताऊँगा, मुझे कोई संभावना नजर आ रही है तो यही बताऊँगा। तो पॉसिबिलिटी या तो मे से होती है या माइट से होती है, तो ये दो ऑप्शन तो सबसे पहले हटाओ, ठीक है। ये तो कैसे भी नहीं हो सकता था, ये दो तो कैसे भी नहीं होंगे, क्यों सर? ये फियर्ड लिखा है, फियर्ड तो पास्ट है, तो पास्ट के साथ माइट आ सकता है, थर्ड वाला ही आएगा। और आप लोगों के मन में शायद मुझे लग रहा है कि आप लोग अगर लगा रहे होंगे तो वुड लगा रहे होंगे। जब कह रहा है कि डर है कि वो कहीं गिर ना जाए, तो गिर ना जाए तो इसका मतलब उससे डर लग रहा है, तो she feared that she might fail, fall या फेल जो भी है, ठीक है। He is the most generous man, I dash him for a long time. 154, he is the most generous man, क्या लिखा हुआ है? ही इज द मोस्ट, तो यानी कि पास्ट वाले नहीं हो सकते, ये नहीं लगाऊँगा, ये नहीं लगाऊँगा। अब रह गया हैव और नो, तो क्या लिखा हुआ है? फॉर, सिंस और फॉर के साथ आपको पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट कभी बनता नहीं है, तो correct answer is second one. तो he is the most generous man, I have known him for a long time. Correct हुआ है, समझ में आया? यहां तक कोई दिक्कत हो तो पूछिएगा, नंबर आपके पास है मेरा। The sudden change in his behavior came as a surprise to me. I began. चारों, चारों ईडियम्स हैं। अब मीनिंग के अकॉर्डिंग आपको अप्रोप्रिएट वर्ड लगाना है। क्या बोला है? The sudden change in his behaviour, अचानक से उसके व्यवहार में बहुत बड़ा बदलाव आ गया। केम एज अ सरप्राइज, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। आई बिगेन, आई बिगेन, अब smell a rat, to turn a new leaf, to blow hot and cold, to cut a sorry figure.
आप मुझसे डेली बदतमीजी से बात करते हो, आज इतने प्यार से बात कर ली तो मुझे आप पे क्या होगा यार, पता नहीं कुछ ना कुछ मुझे दाल में काला लग रहा है, दाल में काला मतलब डाउट रहेगा। Cut a sorry figure, to be ashamed, to be ashamed, to be ashamed, to turn a new leaf, to start a new thing, to start a new thing. और एक और हमारा लास्ट वाला करना है, to blow hot and cold, to blow hot and cold को हम लोग जो बच्चे बोलते हैं, इसका मतलब होता है आप लोगों का to change one's mind, to change one's mind. The hotel, समझ में आ गया ना? टू स्मेल अ रेट का मतलब क्या हो जाएगा? टू स्मेल अ रेट का मतलब होता है सस्पिशियन। क्या है? सस्पिशियन। चारों लिख देता हूं तब और क्लियर। सस्पिशियन मतलब आपको संदेह है कुछ तो दाल में काला, तो कहना सडन चेंज उसके व्यवहार में आ गया। Came as a surprise to me, मुझे बड़ा आश्चर्य लग रहा है। आई बिगेन, मुझे लगने लगा भाई साहब दाल में तो कुछ काला ही नहीं, तो इतना बड़ा बदलाव कैसे आ सकता है। मुझे शर्मिंदगी होगी, कोई मतलब नहीं है। मैंने कोई नई चीज स्टार्ट कर दी है, ऐसा भी कुछ नहीं है। मैंने अपना दिमाग बदल दिया, ऐसा भी कुछ नहीं है। मुझे क्या हुआ है, मुझे तो डाउट लगेगा ना। The hotel was not too expensive, question tag बताना है 156 का। The hotel was not too expensive, positive बनेगा क्योंकि नॉट है तो वॉज और होटल एक ही है तो वॉज इट क्या बन जाएगा, तो वॉजंट इसकी वजह से नहीं बन सकता, ये भी नहीं बन सकता। अब इन दोनों की बात करते हैं तो हेल्पिंग वर्ब सेम होनी चाहिए, तो ये भी नहीं बन सकता। समझ में आया? चलिए बच्चों, मैं यहां पर इस सेशन को एंड करता हूं, क्योंकि ये तीनों जो क्वेश्चन है, एटलीस्ट ये दो, ये तीनों ही, मतलब इससे आगे जो तीनों हैं वो मैं आपके साथ लाइव सेशन में पढ़ूंगा कल। और आज के ये सेशन आप लोग प्रीमियर होकर देखोगे, थोड़ा सा मुझे काम है जिसकी वजह से, लेकिन मैं आप लोगों की किसी भी तरीके से कोई छुट्टी नहीं करना चाहता था कि आप लोग कोई गैप मिल जाए आप लोगों को। तो कल आप लोगों से मेरी फिर मुलाकात होगी लाइव, इस क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करेंगे क्योंकि इसमें मुझे आपको कुछ समझाने वाली चीज़ है, जरूर अच्छी तरीके से देखिए। और कोई भी डाउट हो तो मेरा नंबर आप लोगों के पास है triple nine triple seven double zero four seven, ask me anything. ठीक है बच्चों, चलो till then good bye, take care बच्चों, बाय बाय।